नमस्कार दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि telsar ln tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, telsar ln tablet को कैसे लेना चाहिए और telsar ln tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि telsar ln tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। telsar ln एक ब्रांड नेम है। telsar ln tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। telsar ln tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिल्निडिपाइन 10 mg और टेल्मिसार्टन 40 mg होता है। जब किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर किसी एक दवा से नियंत्रण में न हो रहा हो, तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली telsar ln tablet को लेने की सलाह दे सकता है। telsar ln tablet का उपयोग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है, यानी जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए telsar ln tablet का उपयोग किया जाता है। Telsar LN tablet blood pressure को कम करती है और दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने के जोखिम को कम करती है, क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से किडनी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आंखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120/80 होता है। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ऊपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में telsar ln tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में telsar ln tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे हाथों व पैरों का ठंडा होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, बार बार पेशाब आना, शरीर में प्लेटलेट काउंट कम होना, सिर चकराना, वजन का बढ़ना, सांस फूलना, सिरदर्द होना, उल्टी आने का मन होना, पेट में दर्द होना, चेहरे, हाथों व पैरों में सूजन होना, घबराहट होना, दिल की धड़कन का धीमा होना, कब्ज होना और नींद अधिक आना आदि side effects Telsar LN tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में telsar ln tablet की वजह से जुकाम और गले में खराश या गले में इन्फेक्शन भी हो सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि telsar ln tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। telsar ln tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, लेकिन telsar ln tablet को खाना खाने के बाद लेना ज़्यादा अच्छा होता है। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज़्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर telsar ln tablet को दिन में केवल एक बार ही और शाम को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। telsar ln tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको telsar ln tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि telsar ln tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। telsar ln tablet के साथ दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी दवाइयां जैसे एसिक्लोफेनेक, डाइक्लोफेनेक, आइबुप्रोफेन और निम्सुलाइड आदि दवाओं को telsar ln tablet के साथ नहीं लेना चाहिए, क्योंकि telsar ln tablet के साथ इन दवाओं को लेने से telsar ln tablet की प्रभावशीलता कम हो सकती है और इसके अलावा किडनी डैमेज होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको telsar ln tablet के साथ साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। telsar ln tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और telsar ln tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि telsar ln tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद अधिक आ सकती है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए telsar ln tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका telsar ln tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।